राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं वा बंधों संसकार की बाती चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज जेश्ट मास वट पुर्णिमा के दिन मैं आपको भगवान विश्णु की कथा सुनाने जा रही हूँ जिसे आप ध्यान पुर्वक सच्चे दिल से सुने बंधों जेश्ट मास पुर्णिमा का दिन भगवान विश्णु को बहुत अतिप्रिय है जो नुश्य भी आज वट पुर्णिमा के दिन भगवान विश्णु की इस कथा को सुनेंगे भगवान विश्णों उनकी हर मनो कामना को शिक्र पूरी करेंगे बंधों यदि आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आनेवल सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके बंधों वीडियो को पूरी सुने, सुनने के बाद कमेंट बोक्स में जे विश्णु भगवान जरूर लिखे, बोलो विश्णु भगवान कीजे हो भीश्ण जी ने पूछा विप्रवर, मनुश्य को भी देवत्व, सुख, राज्य, धन, यश, विजे, भोग, अरग्य, आयू, विद्या, लक्ष्मी, पुत्र, बंधोवर्ग, एवं सब परकार के मंगल की प्राप्ति कैसे हो सकती है यहें बताने की कृपा करें बुलसत्य जी ने कहा राजन, इस प्रिश्वी बर, ब्रहामन सदाही विद्या आदी गुनों से युप और श्री संपन होता है तीनों लोकों और परत्यक युप में ब्रहामन देवता, नित्य पवित्र माने गई है ब्रहामन देवताओं का भी देवता है, संसार में उसके समान कोई दूसर नहीं है वह साक्षात धरम की मूर्ति है और इस प्रिश्वी पर सब को मोक्ष प्रदान करने वाला है ब्रहामन सब लोगों का गुरू, उज्य और तिर्थ सरुप मनुष्य है ब्रह्म Richardson ने उससे सब देवताओं का आश्चे बठाया है पुर्वकाल में नारज जी ने इसी विश्य को ब्रह्म जी से इस पुरकार पूछा था ब्रह्मन किस की पूजा करने पर भगवान लक्षमी पती प्रसन होते हैं ब्रह्मा जी बोले जिस पर ब्रहामन प्रसन होते हैं उस पर भगवान विश्नु भी प्रसन हो जाते हैं अते ब्रहामन की सेवा करने वाला मनुश्य पर ब्रह्म प्रमात्मा को प्राप्त होता है ब्राहमन के श्रीर में सदा ही श्री विश्नु का निवास है जो दान, मान और सेवा आदि के द्वारा प्रती दिन ब्राहमनों की पूजा करता है उसके द्वारा मानों शांस्त्रिय विदी के अनुसार उत्तम दक्षना से युग सो यग्यों का अनुष्ठान हो जाता है जिसके घर पर आया हुआ विद्वान ब्राहमन निराश नहीं लोडता उसके समपूरन पापों का नाश हो जाता है वहें अक्षे स्वरक को प्राप्त होता है पवित्र देशकाल में सुपात्र ब्रहामन को जो धन दान किया जाता है उसे अक्षे जानना चाहिए वह जनम जन्मांत्रों में भी फल देता रहता है ब्रहामनों की पूजा करने वाला मुश्य कभी दृद्र, दुखी और रोगी नहीं होता जिस घर के आंगन में ब्रहामनों की चरंधूली पढ़ने से पवित्तर एमम्शुद होते रहते हैं विपुन्य चेत्र के सुमान है उन्हें यग्य करम के लिए शेष्ट माना गया है पुर्वकाल में ब्रह्मा जी के मुख से पहले ब्रहामन का प्राध दुर्भा हुआ फिर उसी मुख से जगत की सिष्टी और पालन के हेतुभूत वेद प्रगट हुए विधाता ने समस्त लोकों की पूजा ग्रहन करने के लिए समस्त यग्यों के अनुष्ठान के लिए ब्रहामन के ही मुख में वेदों को समर्पित किया पित्रियग, विवहा, अगनी हैं, शांती करम सब प्रकार के मांगलिक कार्यों में ब्राहमन सदा उत्तम आने गए हैं ब्राहमन के ही मुग से देवता, हव्वेका और पित्तर कव्ये का उभ्व करते हैं ब्राहमन के बिनादान, होम और बली सब निश्वल होते हैं जहां ब्राहमनों को भोजन नहीं दिया जाता वहां असुर, प्रेथ, देत्य और राक्षस भोजन करते हैं दान होम आदी में ब्राहमन को बुला कर उन्ही से सब करम कराना चाहिए उत्तम देशकाल में उत्तम पात्र को दिया हुआ दान लाख गुना अधिक फल दायक होता है ब्राहमन को देखकर शद्धा परवक उसको प्रणाम करना चाहिए उसके आशिरवाद से मनुष्य की आयू बढ़ती है वह चिरन जीवी होता है ब्राहमन को देखकर उसे प्रणाम ना करने से ब्राहमन के साथ द्वेश रखने से उसके प्रती अश्रद्धा करने से नुश्यों की आयू शीन हो जाती है उनके धन एश्वरे का नाश होता है पर लोग में उनकी दुरगती होती है ब्राहमन का पूजन करने से आयू, यश, विद्या और धन की व्रिदी होती है तथा मुनुष्य शेष्ट दशा को प्राप्त होता है इसमें तनिक भी संदे नहीं है जिन घरों में ब्रहामन के चर्नोदक से कीच नहीं होती जहां वेद और शास्त्रों की ध्वनी नहीं सुनाई देती जो यग्यें तरपन और ब्रहामनों के आशिरवाद से वन्चित रहते हैं वे शम्शान के समान है नारग जी ने पुझा पिता जी कौन ब्रहामन अत्यान पूझनियें है ब्रहामन और गुरु के लक्षन का यसावत वर्नन कीजिए ब्रहमा जी ने का बस श्रोतियें और सदाचारी ब्रहामन की नित्य पूझा करनी चाहिए जो उत्तम व्रत का पालन करने वाला और पापों से मुग्ध है वेह मनुश्यें तीर स्वरूप है उत्तम श्रोतियें कुल में उत्पन होकर भी जो वैदिक कर्मों का अनुष्ठान नहीं करता वेह पूझित नहीं होता असत श्यत्र मात्र कुल में जरम लेकर भी जो वेद अनुकूल करम करता है वेह पूझा के योग्य है जैसे महारिशी वेद व्यास और रिष्शेशिंग विश्वमित्र यदिपिश शत्रिय कुल में उत्पन है तथा भी अपने सत्कर्मों के कारण वेसमान है इसलिए बेटा तुम प्रिथ्वी के तिर्थ सरूप शोत्य और ब्रहामन के लक्षनों को सुनू इनके सुनने से सब पापों का नाश होता है ब्रहामन के बालक को जनम से ब्रहामन समयना चाहिए संसकारों से उसके द्विज संग्या होती है विद्या पढ़ने से वेह विप्र नाम धारन कता है इस प्रकार जनम, संसकार और विद्या इन तीनों से युत्त होना शोत्य का लक्षन है जो विद्या, मंत्र, वेदों से शुद्ध होकर तीरश्चनान आदी के कारण भी पवित्र हो गया है वह ब्राहमन परम पूजनिये माना गया है जो सदा भगवान शीनारायन में भक्ति रखता है जिसका अंतहकरन शुद्ध है जिसने अपनी इंद्रियों और क्रोध को जीत लिया है जो सब लोगों के प्रती समान भाव रखता है जिस के रिदय में गुरू, देवता, अतिथी के प्रती भगती है जो माता पिता की सेवा में लगा रहता है जिसका मन प्राई इस्तरी में कभी सुक कानभव नहीं करता जो सदा पुरानों की कथा कहता है और धार्मिक उपाख्यानों का प्रसार करता है उस ब्राहमन के दर्शन से प्रती दिन अश्व मेग आदि यग्यों का फल प्राप्त होता है जो प्रतिदिन, शुनान, ब्राहमनों का पूजन, नाना परकार के वर्तों का अनुष्ठान करने से पवित्र हो गया है जो गंगाची के जल का सेवन करता है उसके साथ वारतालाप करने से ही उत्तम गति की प्राक्ति होती है जो शत्रू और मित्र दोनों के प्रतिदे अभाव रखता है सब लोगों के साथ समता का वरताव करता है दूसरे का धन जंगल में पड़ाव तिनका भी नहीं चुराता काम और क्रोध आदी दोशन से मुक्त है जो इंद्रियों के वश में नहीं होता यजूर वेद में वरनित चतुर वेद मई शुदर 24 अक्षरों से युकत त्री पदा गायतरी का प्रतिदे जब करता है उसके भेदों को जानता है, बहब्रम पद को प्राफ्ट होता है पिता जी गायत्री का क्या लक्षन है उसके पतेक अप्षर में कौन सा गुन है उसकी कुक्षी चरण गोत्र का क्या निन्न है इस बात को स्पश्शूप से बताईए ब्रह्मा जी बोले वत्सर गायत्री मंत्र का चंद गायत्री और देवता सविता निश्चित किये गए हैं गायत्री देवी का वर्नशुकल मुक अगनी और रिशी विश्वामित्र है ब्रह्मा जी उनके मस्तक स्थानिय है उनकी शिखा रुद्र और रिदैश विश्णु है उनका उपनयन करम में विनी योग होता है। गायत्री देवी सांख्यायन गोत्र में उत्पन हुई हैं। पयर से लेकर मस्तक तक श्रीर के 24 थानों में गायत्री के 24 अक्षरों का न्यास करके विज़ ब्रह्मलोग को प्राप्त होता है। परतेक अक्षर के देवता का ज्यान प्राप्त करने से विश्नु का सायोज्य मिलता है। अब मैं गायत्री का दूसरा निश्चित लक्षन बताता हूं। वे 18 अक्षरों का यजिरु मंत्र है। अगनी शबल से उसका अरंभ होता है। स्वहा से हकार पर उसकी स्माप्ती जल में खड़ा होकर इस मंत्र का सोबार जब करना चाहिए। इससे क्रोडों पातक और उपातक नश्ट हो जाते हैं। जब करने वाला पुरुष ब्रह्म हत्या आदी पापों से मुक्त होकर मेरे लोग को प्राक्त होता है। बोलो विश्णु भगवान की जय हो। राधे राधे जय श्री क्रिश्ना। बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।